Hello my students, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं 10th class mathematics chapter number 8, इसका सेकंड theorem. बच्चों, इस theorem को समझने से पहले आपको 3 बेसिक पॉइंट्स का पता होना चाहिए। नंबर 1, एक्यूट एंगल क्या होता है। Number 2, what is projection, and number 3, what is Pythagoras theorem. Acute angle कोई भी ऐसा एंगल जो 90 डिग्री से लेस होता है उसे हम एक्यूट एंगल कहते हैं। प्रोजेक्शन क्या होती है? प्रोजेक्शन बहुत इजी है, कोई भी ऑब्जेक्ट का साया जो अर्थ के ऊपर पड़ता है उसको हम प्रोजेक्शन ले लेंगे। Let suppose, मान लीजिए ये अर्थ की सरफेस है, यहां इस तरह से हमने एक रॉड फिक्स किया हुआ है। अब हम अर्थ की सरफेस के ऊपर परपेंडिकुलरली लाइट सेंड कर रहे हैं ऐसे, तो इसका साया बनेगा इसके ऊपर अर्थ पर, ये इसकी प्रोजेक्शन कहलाती है। इसी तरह mathematics में अगर दो लाइंस हैं, एक ये लाइन और दूसरी ये लाइन, इस लाइन की प्रोजेक्शन ड्रा करनी है इस लाइन के ऊपर, तो क्या करेंगे, इसके टॉप पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं इसकी सरफेस पर, तो ये आपके पास बन जाएगा प्रोजेक्शन। ओके, तो ये था प्रोजेक्शन जिसके लिए परपेंडिकुलर ड्रा करना बहुत जरूरी है टॉप से। ओके हो गया। अब बच्चों हम बात करते हैं पाइथागोरस theorem की, जो कि खास तौर पर राइट एंगल ट्रायंगल के लिए होता है। उसमें यह कहा जाता है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल में ये जो तीन साइड है, हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर एंड बेस, इसमें हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल होता है बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर के। ये तीन बातें आपने याद रखनी है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने theorem की स्टेटमेंट की जानिब। बच्चों स्टेटमेंट थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, आपने इसको अच्छे से समझना है, फुल कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड है, तो इसको हम बाईपास करेंगे और इसको फिर समझेंगे। ओके, इसमें क्या कहा जा रहा है पहले आपको मैं ये बताता हूं, फिर छोटे छोटे पार्ट्स में स्प्लिट करके साथ में अरेंज करूंगा। कहा जा रहा है कि कोई भी एक ट्राइंगल है, मान लीजिए ये ABC एक ट्राइंगल है, इसमें कोई एक एक्यूट एंगल है। एक्यूट मैं बताया कि 90 से लेस, मान लीजिए ये वाला एंगल एक्यूट है। ओके, तो एक्यूट एंगल के जो अपोजिट साइड है यानी BC, ठीक है, BC side का स्क्वायर, इधर लिख लीजिए आप, BC का स्क्वायर वो इक्वल है sum of square of the side, उन साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल जिन साइड्स ने इस एंगल को बनाया। अब एक साइड AB है जिसने इस एंगल को बनाया, दूसरी साइड AC है, तो ये दो साइड्स हैं, ये वाली और ये वाली, जिन्होंने ये एंगल बनाया। तो कहा जा रहा है कि इनके स्क्वायर का सम, इसका स्क्वायर क्या है, इसका नाम है AB, तो आप लिखेंगे AB का स्क्वायर प्लस दूसरी साइड का नाम क्या है AC, तो लिखेंगे AC का स्क्वायर। उसके बाद ये कहा जा रहा है कि माइनस Minus 2 time the area of rectangle. ठीक है, यहां सिर्फ रेक्टेंगल का लफ्ज इस्तेमाल किया, लेकिन यहां पे बेसिकली ये एरिया है। अब कौन सा एरिया, किस एरिया को हमने माइनस करना है? एरिया दो चीजों से मिलकर बनता है, लेंथ इंटू विड्थ रेक्टेंगल के केस के अंदर। तो वो दो साइड कौन सी वाली होंगी? तो वो बता रहा है कि इन्हीं दो साइडों में से एक साइड लेंगे और दूसरी साइड की प्रोजेक्शन लेंगे, एक साइड और दूसरी साइड की प्रोजेक्शन। तो आपने एक साइड ले लेनी है ये वाली AB, तो आप लिखेंगे इंटू AB। अब दूसरी साइड कौन सी है? AC, तो AC नहीं लेंगे, AC की प्रोजेक्शन लेंगे। ये AC, इसका साया अर्थ के ऊपर जो बनेगा वो ये AD, तो इधर लिखेंगे आप AD। ये theorem आपने प्रूव करना है। अब मैं आपको साथ साथ स्टेटमेंट में समझाता हूं, फिर बताता हूं कि किस तरह से ये बात एक्सप्लेन कर रहे हैं। इन एनी ट्रायंगल, किसी भी एक ट्रायंगल के अंदर square on the side opposite to acute angle, acute angle के अपोजिट साइड का स्क्वायर यानी BC, BC का square is equal to, equal है sum of square on the side containing that acute angle, के उन साइड के स्क्वायर का सम जिन साइड्स ने ये एक्यूट एंगल बनाया है। तो ये AB side और ये AC side, इन्होंने एक्यूट एंगल बनाया, दोनों के स्क्वायर का सम लिख दिया। डायमिनिश्ड माइनस ट्वाइस का मतलब टू टाइम, रेक्टेंगल, उस रेक्टेंगल का area that contain by two sides and projection on it on the other, कि उनमें से एक साइड और दूसरी साइड की प्रोजेक्शन उस पर, ठीक है। तो एक साइड कौन सी हमने ले ली, AB side, और ये दूसरी साइड थी, दूसरी साइड की प्रोजेक्शन ले ली। अब एक साइड AB है और प्रोजेक्शन AD है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करने से हमारे पास रेक्टेंगल का एरिया आ गया। ये चीज अब हमें प्रूव करनी है। तो बच्चों अब हम देखते हैं कि इसके लिए हम गिवन और प्रूव किस तरह से बना सकते हैं। सबसे पहले देखिए, आपको कहा जा रहा है एक ट्राइंगल के बारे में, तो आप बता दें कि इसमें एक ट्राइंगल है ABC, ठीक है, और एक्यूट एंगल का जिक्र है, तो आप एक एक्यूट एंगल को मेंशन कर दें। अब सबसे पहले क्योंकि आप डायग्राम बनाते हैं तो आपने जो भी एक्यूट एंगल सेलेक्ट किया, मैंने जो ABC सब कुछ लिखा है वो आपकी बुक के अकॉर्डिंग लिखा है। तो ये पॉइंट A है, इसको आप एक्यूट एंगल मान लें। इसको कैसे पढ़ेंगे आप, CAD भी कह सकते हैं, CAB भी कह सकते हैं, आपकी मर्जी है। यहां पर CAB लिखा है मैंने, ठीक है ना। एक ट्राइंगल का बता दिया और उसके अंदर एक्यूट एंगल है, ये आपने बता दिया इसके अंदर, ठीक है। अब उसके अलावा जो ये बातें लिखी है कि measurement AB is equal to C है, measurement BC is equal to A है, ये हमने अपनी आसानी के लिए की है, ये गिवन में नहीं दिया है, लेकिन बस बुक में लिखा हुआ है तो मैंने यहां पर लिख दिया, लेकिन बेसिकली ये गिवन में ये चीज दी नहीं गई, ठीक है। ये हमने अपनी आसानी के लिए यूं समझ लें कि कंस्ट्रक्शन ही किया है। ओके, उसके बाद इसमें बात हो रही है जी प्रोजेक्शन की। तो प्रोजेक्शन उस वक्त तक नहीं बनता जब तक आप एक परपेंडिकुलर ड्रा नहीं करते, राइट। इसलिए क्या लिखेंगे आप, ड्रा CD Perpendicular on AB। आपने एक लाइन CD draw की, किसके ऊपर? परपेंडिकुलर। किस लाइन के ऊपर? AB के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रा की, राइट। क्योंकि आप प्रोजेक्शन में मैंने आपको बताया था प्रोजेक्शन तब मिलती है जब आप टॉप से परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं। इस लाइन का टॉप ये है, यहां से परपेंडिकुलर ड्रा किया हमने, तो लिखा यहां पर कि draw CD perpendicular to AB so that AD is a projection of AC on AB। तो AD क्या है? AC की प्रोजेक्शन। जैसे मैंने बताया था कि ऐसे एक रॉड अर्थ में डंप है, ठीक है, यहां से स्ट्रेट लाइट आ रही है, उसका साया नीचे जमीन पर बढ़ेगा, ऐसे परपेंडिकुलर लाइट आ रही है इस AB side के ऊपर, तो यहां AD बन गई जी इसकी प्रोजेक्शन। ओके, तो ये हमने चीजें नोट कर ली। अब इसमें यह भी बताया गया कि AD को हमने x के इक्वल रखना है, CD को इक्वल टू h रखना है। हमने नाम दे दिया कि A से लेकर D तक लेंथ को x बोला और C से लेकर D तक लेंथ को h बोला। ये हमने अपनी आसानी के लिए किया, ये गिवन में लिखना नहीं चाहिए लेकिन बुक में लिखा हुआ है तो मैंने नोट कर दिया। अब क्या बात प्रूव करनी है, हमने पहले से ये स्टेटमेंट बना के रखी हुई है, जो वो स्टेटमेंट कह रहा है, इस स्टेटमेंट को मान लीजिए ये एक फार्मूला है, इस फार्मूले को हमने प्रूव करना है। तो हमारी रिक्वायरमेंट ये फार्मूला प्रूव करना है। तो इक्वेशन जो आप लिखेंगे यहां पर प्रूव में BC का square is equal to AC square plus AB minus 2AB into AD, ये चीज हमें प्रूव करनी है। ओके, और हमने अपनी आसानी के लिए इनको जो एंगल B के सामने वाली साइड को स्मॉल b से शो कर दिया, एंगल C से सामने वाली साइड को स्मॉल c से, एंगल A के सामने वाली साइड को स्मॉल a से। तो सिंपली आपने इनके नाम देख के यहां पर BC की जगह पर A लिख दिया। लिखना चाहे तो आपकी मर्जी है, नहीं भी लिखते तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। ये आपकी आसानी के लिए थोड़ी सी सिंपल हो जाती है इक्वेशन। तो ए BC की जगह पर आपने A लिख दिया, AC की जगह पर B लिख दिया और AB की जगह पर C लिख दिया। यहां पर आप देख के ये पुट करेंगे वैल्यूज। ओके, तो अब हम बच्चों इसको प्रूव करेंगे। प्रूव कैसे करेंगे, हम इसमें इस्तेमाल करेंगे पाइथागोरस थ्योरम और उसकी हेल्प से इसको प्रूव करेंगे। दो ट्रायंगल में आपने इसको स्प्लिट कर लेना है। जैसे हमारे पास एक ये ट्रायंगल और एक ये ट्रायंगल, मैंने यहां पर ड्रा कर दी ये ट्रायंगल और ये दोनों ट्रायंगल अलग अलग कर दी। दोनों पे अलग अलग आप पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे क्योंकि ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है और ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है, और उन दोनों इक्वेशन को यूज करते हुए हम इस फॉर्मूले को प्रूव करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहले हम बात करेंगे इस ट्रायंगल की। ये ट्रायंगल का नाम क्या है, ACD या CDA, आपकी मर्जी है जो भी नाम दे सकते हैं। In the right angle triangle CDA, इसमें जो मेजरमेंट है एंगल की CDA is equal to 90 है। कैसे पता चला? गिवन में बताई गई थी बात। कैसे गिवन में बताई गई थी? गिवन में प्रोजेक्शन का जिक्र आया था और प्रोजेक्शन जो है वो हमेशा लाइन के टॉप से परपेंडिकुलर ड्रॉ करने से ही मिलती है, ठीक है। तो परपेंडिकुलर आपने उस सूरत में ड्रा किया, इसलिए आप रीजन देंगे गिवन की है। अब उससे ये बात पता चली कि ये जो ट्राइंगल है ये एक राइट एंगल ट्राइंगल, जिसको मैंने यहां अलग करके ड्रा किया। क्यों? क्योंकि इसमें एक एंगल 90 डिग्री है।
तो ऐसी ट्राइंगल जो कि राइट एंगल ट्राइंगल हो उसके ऊपर हम पाइथागोरस theorem अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें यह कहा जाता है कि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो उसको हम यहां लिख सकते हैं कि हाइपोटेन्यूज AC है, AC का square is equals to base क्या है हमारे पास AD, AD का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर यानी CD। तो AC square is equals to AD square plus CD square, ये बात आप यहां लिख सकते हैं। तो पाइथागोरस theorem को यूज करते हुए हमने यहां लिखा AC square is equals to AD square plus CD square. Okay, अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए, आसान बनाने के लिए, जो हमने शॉर्ट नेम दिए थे, लाइन AC को B से रिप्रेजेंट किया था, AD को X से रिप्रेजेंट किया था और CD को H से रिप्रेजेंट किया था, वो नाम हम दे देते हैं। ये देखिए आप यहाँ पर, ये थी ना CD, इसको हमने X से रिप्रेजेंट किया था, AC को B से रिप्रेजेंट किया था और AB को हमने X से रिप्रेजेंट किया था, वो नाम दिया और कुछ भी नहीं किया इसके अंदर। ओके, अब हम बढ़ते हैं दूसरी ट्रायंगल यानी ये वाली। इस ट्रायंगल का नाम क्या है, CDB। तो लिखेंगे in the triangle CDB angle CDB is equal to 90 degree. जो CDB angle है वो 90 डिग्री है। तो एक ट्रायंगल के अंदर अगर एक एंगल 90 डिग्री का है तो इसका मतलब ये होता है कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है। तो राइट एंगल ट्रायंगल के ऊपर आप पाइथागोरस theorem को अप्लाई कर सकते हैं। सेम प्रोसीजर यहां पर भी अप्लाई करेंगे, बहुत इजी कि हाइपोटेन्यूज का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। यहां हाइपोटेन्यूज क्या है CB, तो लिखेंगे CB का square is equal to base क्या है BD, लिखा BD का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर CD है तो लिखा CD का स्क्वायर। ठीक है, तो यही वैल्यू आपने यहां के लिख देनी है कि अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो फिर यूजिंग पाइथागोरस theorem हम रीजन लिख सकते हैं पाइथागोरस theorem की कि BC square is equal to BD square plus CD square. ठीक हो गया, जिसमें BC क्या है हमारे पास हाइपोटेन्यूज है, ठीक है, और BD और CD क्या है, ये देखें BD base है और CD perpendicular. अब इनके नाम जो हमने दिए थोड़ा सा आसान करने के लिए वो भी आप दे सकते हैं इसको, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज यहां समझनी है, वो क्या, देखो बच्चों ये जो BD है ना, BD ये C minus x के इक्वल कैसे है, अब वो देखिए जरा। देखिए यहां पर जो टोटल लेंथ है हमारे पास AB, यहां लिख लीजिए AB, AB length वो किसके इक्वल है, AD plus BD, AD plus BD। ठीक है, हमें किसकी वैल्यू मालूम करनी है, BD की वैल्यू मालूम करनी है। ओके, AB किसके इक्वल है, A से लेके B तक ये लेंथ C के इक्वल है, लिखिए यहां पर C। AD किसके इक्वल है, यहां से लेके यहां तक लेंथ x, यानी जो प्रोजेक्शन थी हमारी x plus BD। तो देखिए BD फिर किसके इक्वल आता है, C minus x के। इस तरह से हम ये वैल्यू यहां पर लिखेंगे।
तो BC represent करता है A को, ये देख लीजिए, ये हमारे पास B point, ये C point, ये BC line A को रिप्रेजेंट कर रही है, आपने लिख दिया उसकी जगह पर A। अब BD किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, C minus x को। कैसे पता चला? इस रिलेशन से, ये देखिए BD is equal to C minus x। Okay, यहां पर C minus x लिख दिया। इसी तरह CD H को रिप्रेजेंट कर रहा है, अगेन यहां देख सकते हैं ये C, ये D point और ये लेंथ जो है वो H को रिप्रेजेंट कर रही है। यहां पर आपने लिखा, उसके बाद आपने यहां पर होल स्क्वायर ले लिया इसका, ठीक है। ओपन करेंगे होल स्क्वायर का formula, c minus x whole square. आपने फार्मूला पढ़ा था a minus b whole square, जो कि इक्वल होता है a square minus 2ab plus b square, जिसको हम यूं भी लिख सकते हैं a square plus b square minus 2ab। उस फॉर्मूले के मुताबिक हमने इसको ओपन किया, c का स्क्वायर प्लस x का स्क्वायर माइनस 2cx और ये x square as it is आया। अब बच्चों हमने जस्ट इसको रीअरेंज करके लिखा। रीअरेंज कैसे किया कि इसमें जो x था और h था, ठीक है, यहां पर ये x square और ये h square, इसको स्टार्टिंग में लिख लिया, बाकी c square और माइनस 2cx को हमने बाद में लिख लिया, ठीक है। ऐसे क्यों किया हमने? क्योंकि हमने इसको theorem को प्रूव करना है। इससे पहले हम इक्वेशन नंबर 1 में ये देख चुके हैं कि x का स्क्वायर प्लस h का स्क्वायर किसके इक्वल होता है, b के इक्वल होता है। तो ये x के स्क्वायर और h के स्क्वायर को आप ब्रैकेट में लिख लेंगे ताकि आपको पता चले, प्रोमिनेंट हो जाए थोड़ा सा कि यहां हमने b square की वैल्यू पुट की है, इसकी जगह पर आ गया b square plus c square as it is minus 2cx भी उसी तरह से आएगा हमारे पास। अब ये हमारा theorem प्रूव हो गया। देखिए यही हमने प्रूव करना था, a का square is equal to b square plus c square minus 2cx, ये आ गया, ठीक। तो हमने यहां पर जो रीजन देनी है, हमने ये रीजन देनी है कि इक्वेशन 1 को हमने यहां पर यूज किया और 2 को यूज किया और उससे रिलेशन बना के हमने ये दे दिया। अब अगर आप इस सूरत में नहीं लिखना चाहते, इस तरह लिखना चाहते हैं, तो रिवर्स जो आपने पहले इनको शॉर्ट नेम दिए थे, ए बी को सी का नाम दिया था, वो आप वापस उनकी जगह पर वैल्यूज पुट करते जाएंगे। ये ए बी सी को रिप्रेजेंट करता है, डायग्राम से देख के आपने वैल्यूज पुट करनी है, और बी जो है वो ए सी को रिप्रेजेंट करता है, सी ए बी को रिप्रेजेंट करता है, सी ए बी को, और एक्स ए डी को रिप्रेजेंट करता है। ये था हमारा आज का theorem. बच्चों अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप जरूर पूछ सकते हैं।